आपका स्वागत हैたい के एक नई एपिसोड में और जैसे की आपको पता है कि टेप ए किसी काम करता है अपनी खाल्म कुछ के बात करता है कि मैं ने प्रविश से बारे कुछ बौड़ा करके दिखाया हूं मैं लोगों की बात करता हूं मैं का इंटरनेट सोशेजर मेडिया काम करता है और आज बारी है बंगलादेश की कि बात करने बंगलादेश में इंटरनेट कैसे काम करता है कि इतने में की आपका क्रते हैंWar 1971 में इंडिपेंडेंस मिला था बांगलादेश को पाकिस्तान से गोरिला वारफेर या कफी लड़ाई चली थी वहाँ पर तो उनको इंडिपेंडेंडेंस पिल गया था उससे पहले बांगलादेश पाकिस्तान में था और 1964 में IBM का 16-20 जो वर्जन होता है कंप्यूटर का वो देखने को मिला था वो न्यूकलिएर कमिशन जो होती है उनकी पाकिस्तानी न्यूकलिएर कमिशन जो थी उस जमाने में उसमें सबसे पहले चो कि वहां पर आई-वीन के computers लगाए गए थे, मैं आपको बता दू, 1964 में IBM के computers काफी popular थे और अलग-अलग offices और अलग-अलग high-tech जगाओ पर, जहां पर बहुत जादा computers की जरूरत हुआ करती थी, वहां पर इन computers को इस्तेमाल किया जाता था, यह वह दोर था 1964 का, 1964 बहुत पुरानी बात है, कि computer बहुत 1964 में nuclear power और nuclear atomic power और इन सब चीजों में, जो है computer का इस्तेमाल किया जाता था, अब यह वक्त आया 1971 का, जब Bangladesh को आजादी मिल गई, आजादी मिलने के बाद, उनके educational institutes और research जो institutes होते हैं, वहां पर नएरे computer लगाए गए, और उसके बाद जैसे जैसे धीरे धीरे, इंडिया म computers बढ़े, वैसे ही बांगलादेश में computers बढ़ने लगे, और बच्चों को पढ़ाने के लिए, यह computer education बहुत जादा हमाँ पर उननत कर गया, अब बांगलादेश की बात करूं तो भाई, यह country एक बहुत अच्छा example है, कि GDP, उनकी GDP के हालत बहुत अच्छी है, और यह लोग बहुत ही जल्दी develop हो रहे हैं, अब developing countries तो हैं, developed countries तो हैं, हमारी भी पूरी तरह से developed नहीं है, developing countries हैं, तो हम अभी भी develop हो रहे हैं, तो इस हिसाब से देखा जाए तो बांगलादेश बहुत अच्छा कर रहे हैं, बांगलादेश के लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं, तो ज basically 24ちゃosaurus पहला national internet gateway लगाया था निक बोलते है और एक internationल इंटरनेट गेटवे भी है तो जो इनके कंट्री की जो भी ट्राफिक होती है internet की वो आपके national internet gateway से होग आती है जो की 2004 में पहला setup किया गया तो ने क्किर वहूंगे तो ढुशनारी वी जिए जी आइटिवे से लाग शोपती हो की самого और आप मुखे तॉर पर तरह होगे जो डूमेस्टिक होती है बैंगलादेश की इन्टरेटि की वो इसके थुरहें हो जाती है और जो इंतरनाशनल ट्राफिक होती है बैंटमी परोगई द्रासवित के जाथती है और इंटरनेट बांगलादेश में स्मूदली काम करता रहे मैं आपको बता दू कि 2018 में यहां पर 4G आया था और यहां पर 4G बहुत अच्छे तरीके से काम करता है लेकिन अगर भारत से आप कंपेर करें बांगलादेश के 4G को तो अभी भी इतना किफायती बांगलादेश मे के लिए और वहां की जो करन्सी है वो टका है मतलब टका और हमारे इंडियन करन्सी के साब से कंपेर करें तो 1.14 टका इस एक्वल टू 1 रूपीज इंडियन रूपीज तो वहां पर इस हिसाब से देखा जाए तो अगर जैसे हम लोग इस्तेमाल करते हैं हमारे 1 GB मिलता डे के लिए अगर भारत से आप कंपेर करें सो यह काफी जादा बनता है ऐसा भी हो सकता है कि प्लाइन चेंज हो गया हो लेकिन जो मैंने रिसर्च किया उससे मैंने यही पाया है गरामीन फोन के जो पैक देखे जाए वो काफी ठीक है लेकिन उसमें कॉल्स वगेरा शाहिद फ पता चला है इंटरनेट काफी महंगा है कॉल्स भी इतनी सस्ती नहीं है भारत से कंपेर करें तो लेकिन जिस हिसाब से 4G वहां पर आ रहा है और चीज़े काम कर रही है मुझे लगता है कि आगे आने वाले दिनों में वहां पर 4G और कि फाहिती दरपर बिल जाएगा थैंक और अगर 998 कंट्रीज की जो रैंकिंग है इंटरनेट स्पीड की उससे अगर बांगलादेश को मिला जाए तो 90 की पोजिशन पर आता है बांगलादेश स्पीड की हिसाब से बात करें तो अब बात करते हैं सोशल मीडिया की कि बांगलादेश में सोशल मीडिया क्या जाद की जाती हैं तो बांगलादिश में जो सब से ज़ादा सोचल मेडिया यह पेस बुक 95 परसेंट लोग जो सोचल मीडिया इस्तेमाल करते हैं Iowa मतलब एकस्ट अपर पर करते हैं बहुत है है Facebook पर वहां पर लोग और सबसे जादा 95% उसके बाद अगर कोई चीज इस्तमाल की जाती है तो वह है YouTube जिया YouTube बहुत एगा जाता है बागलादेश में अब बात करते हैं बाकी और सोशल मीडिया की तो सबसे पहले तो फेसबूक के बाद है YouTube उसके बाद है Twitter, 0.something है, उसके बाद है LinkedIn and last में है Instagram, बांगलादेश में और यह जो data है, यह November 2020 का है, तो काफी latest data है, तो काफी कम Instagram यूज किया जाता है, बांगलादेश में मतलब जितने लोग भी social media इस्तेमाल करते हैं, percent के ही साब से, अगर YouTube से compare करें तो Instagram वहाँ पर बहुत कम लोग इस्तेमाल करते हैं, यह काफी मतलब अजीब लगा मुझे, तो विश्वास नहीं हुआ, बाद data तो जो है, यह ही कहता है, आप मुझे बताईए, क्या आप Bangladesh से हैं और क्या आप Instagram इस्तेमाल करते हैं, रेगुलर्ली करते हैं, या कभी कभी करते हैं, या आपका अकाउंट ही नहीं है, तो मैंने बता दिया इंटरनेट का हाल, सोचल मेडिया का हाल, computer, IT, अब यहाँ पर invention क्या हुए हैं, मेरे भाई invention बांगलादेश में बहुत हुए हैं mutations के बारे में biotechnology के बारे में बहुत invention है अब मैं बात करूँ, जो सबसे पहले invention की बात करूँ, जगदिश चंद्रबोस के बारे में सब जानते हैं, कौन नहीं जानता उन्होंने पहला microwave horn बनाया था, नहीं microwave oven नहीं microwave horn बनाया था, जो पूरा साहिरन होता है और वो बहुत software बनाते हैं और पूरी दुनिया को software solutions provide करते हैं, अगर आप web solutions के business में कभी होंगे जैसे मैं कभी हुआ करता था, अब भी हूँ तो आपको पता होगा कि बांगलादेश में web solutions कंपनियां बहुत अच्छी अच्छी हैं मेरे बहुत सारे दोस्त हैं, जो बांगलादेश से हैं मैं जानता हूँ ने तो मैंने आपको बता दिया कि बांगलादेश में technology कैसे evolve कर रही है, क्या-क्या चीज हो रही है क्या-क्या नहीं हो रही है, अब ये वीडियो बनाने का मेरा मतलब कर भाई ऐसे नहीं है, ये plan ऐसे है, तो सारी जानकारी हमें मिल जाती है, एक forum open कर देता हूँ तो ये मेरी वीडियो थी टेख पीपल की बंगलादेश के बारे में, अब मुझे आप बताईए कि अगली कौन सी country होगी अब हमने अपने आसपास की जो country हैं, वो सारी almost complete कर लिए, श्री लंका मेरे कहल से रह गई है, तो उसको भी complete कर लेंगे और उसके बाद अब हम जाएंगे और दुनिया की countries में और बात करेंगे वहां की technology की ऐसी बहुत सारी countries हैं, जिसके बारे में मैं बात कर सकता हूँ तो आप डिस्क्रिप्शन चेक कर सकने हैं, तो आप प्रेस के तीन ही थिकल हैं कोर्से जो आसान भाषा में आपको इतिकल हैं कि सिखा देंगे, आपको एक ही थिकल है कर बना देंगे, चैनल को सब्सक्राइब करें हैं, बिल्कुल फ्री के लिए को पैसे दने की जरुदत हैं, मेरे साथ जुड़े रहेंगे, बेल आइकन को प्रेस के रहें, मैं मिलता हूँ आप से अगली वीडियो में, थैंक यू सो मच एंड गुड़ बाई झाल